नमस्कार दोस्तों, मैं हूं keshavkhera और एक बार फिर से मैं आपके लिए एक और टेलीविज़न का ओवरव्यू लेके आया हूं। और इस बार Xiaomi नहीं, यू नहीं, बल्कि एक नया ब्रांड है जिसका नाम है Shinco। हाल ही में कंपनी ने इंडिया में कदम रखा है और अपने काफ़ी सारे टीवी के लाइनअप कंपनी लेके आई है और उसमें से एक पचपन इंच का जो कि हायर वेरिएंट है वो मेरे पास टेलीविज़न आ चुका है और आज मैं आपको इसका ओवरव्यू दिखाता हूं और दिखाता हूं कि इस प्राइस रेंज में आपको ये ब्रांड क्या क्या ऑफर कर रहा है, साथ साथ इसका बॉक्स कंटेंट क्या है। अब हालांकि बॉक्स खोल के मैंने इसको ऑलरेडी सेटअप कर लिया है, पर मैं अब आपको बॉक्स कंटेंट दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमेशा की तरह आपको एक रिमोट कंट्रोल मिल जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, वो सभी टेलीविजन के साथ मिलता है, लेकिन अच्छी बात क्या है इसकी, अच्छी बात है ये कि आपको इसमें बैक साइड पर कीबोर्ड मिल रहा है, यानी अगर आप इस पर कुछ टाइप करना चाहते हैं तो अब आपको हैसल नहीं होगा कि बार बार इस बटन का इस्तेमाल करके एक एक अल्फ़ाबेट को क्लिक किया जाए। आप डायरेक्टली इस रिमोट की हेल्प से आप उस अपने टेलीविज़न में कुछ भी टाइप कर सकते हैं। और इसकी जो टाइपिंग का ये जो फीचर है उसके लिए आपको इसके पीछे एक ब्लूटूथ कनेक्टर लगाना पड़ेगा, जो कि मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। इसके साथ साथ आपको बता दूं कि इसके साथ आपको ये एक बैग मिलेगा, पॉली बैग, जिसमें आपको कुछ कंटेंट मिल जाता है, जैसे कि एक रिमोट को यूज़ करने की यूज़र गाइड है, साथ ही साथ आपको वारंटी कार्ड मिल जाएगा इसमें, और ये रिमोट कंट्रोल का एक और क्विक स्टार्ट गाइड है, और आपको ये एक सेंसी I R cable मिलेगी। इसका फीचर ये है कि अगर आप इसको अपने टेलीविज़न के पीछे यू एस बी में कनेक्ट कर दें तो आप इसी रिमोट से अपने सेट टॉप बॉक्स और टेलीविज़न दोनों को इस्तेमाल में ला सकते हैं। और एक बार आपको केबल भी मैं दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इस पर ये दो सेंसर्स बने हुए हैं और ये रहा इसका यू एस बी पोर्ट। तो ये दो सेंसर की हेल्प से आप अपने सेट टॉप बॉक्स और टेलीविज़न दोनों को एक साथ इस्तेमाल में ला सकते हैं। और अब देखते हैं कि वॉल माउंट कैसा है इसका। तो आपको एक रॉड मिल जाएगी और ये कुछ वॉल पे क्लैम्प करने के लिए क्लिप्स मिल जाएंगे और ये कुछ नट्स एंड बोल्ट्स। तो ये सारी एसेसरी आपको इस बॉक्स के साथ मिलेगी जब आप इस, इस टेलीविज़न को खरीदने जाएंगे। अब आते हैं टेलीविज़न के ऊपर। तो मैं आपको बता दूं कि पचपन इंच का ये टेलीविज़न है, फोर के रेजोल्यूशन के साथ आता है, साथ ही साथ इसमें एच डी आर टेन का भी आपको सपोर्ट दिया है। कीमत है छत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये और इतने बेहतरीन प्राइस में कंपनी आपको इतने सारे फीचर्स ऑफर कर रही है। और आपको बता दूं कि इसमें आपको बीस वॉट के स्पीकर मिल जाते हैं। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि साउंड बार आपको मिल जाता है और डॉल्बी डिजिटल ऑडियो सपोर्ट करता है ये टेलीविज़न। अब हम इसके पीछे आते हैं और उसकी थिकनेस देखते हैं, साथ साथ मैं आपको पीछे इसके पोर्ट्स भी बता देता हूँ। तो पहले तो आप यहीं से देख सकते हैं कि इसके बेजल्स काफ़ी कम है और जब साइड से देखेंगे तब भी ये आपको टेलीविज़न काफ़ी पतला दिखाई देगा। हालांकि एक बार फिर से बता दूं कि Xiaomi के जो टीवी हैं उनके मुकाबले उतना पतला नहीं है, फिर फिर भी आप देख सकते हैं कि आपको इस टेलीविज़न को वॉल माउंट करने पर ज़्यादा स्पेस कंज्यूम नहीं होगा आपका। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर वॉल्यूम और चैनल चेंज, सोर्स, मेन्यू और पावर बटन मिल जाता है। और इस तरफ अगर आप देखेंगे तो इसके सारे पोर्ट्स मिल जाएंगे आपको। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक ऑडियो इनपुट का ऑप्शन, ये वीडियो आउटपुट का option, H D M I cable दिया गया है, H D M I to है और आर एफ केबल मिल जाती है। और इस तरफ एक और आपको H D M I cable मिल जाएगी। साथ साथ आपको ईयरफोन्स का ऑप्शन मिल जाएगा, एस डी कार्ड सपोर्ट मिल जाएगा, एक यू एस बी और दो यू एस बी। और जो शुरू में आपको बता रहा था कि रिमोट के लिए ब्लूटूथ कनेक्टर चाहिए होता है, वो यही ब्लूटूथ कनेक्टर है। अब हम टेलीविज़न की क्वालिटी पे आते हैं तो आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी मिलने वाली है। और ऐसा मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि टेलीविज़न मेरे पास आ चुका है, बल्कि मैं आपको टेस्ट करा के ये दिखाऊंगा ताकि आपको भी यकीन हो जाएगा। पर उससे पहले मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ कि इसमें आपको एक जी बी की रैम मिल जाएगी, आठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है, इसमें आपको एंड्रॉयड सेवन मिलता है और साथ ही साथ आप इसमें हर प्रकार की एप्लीकेशंस डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी इसमें आपको यूट्यूब इंस्टॉल्ड है, नेटफ्लिक्स इंस्टॉल्ड है, अमेजॉन इंस्टॉल्ड है, हॉटस्टार इंस्टॉल्ड है और कई सारी एप्लीकेशन ऑलरेडी इसमें इंस्टॉल करके कंपनी आपको दे रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सजेशंस में भी आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे वीडियोस देखने के। इसके साथ साथ यहाँ पर भी आपको कुछ मूवीज़ के सजेशंस मिल जाएंगे जो कि आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं टेलीविज़न के पिक्चर क्वालिटी की। तो एक बार मैं आपको पिक्चर क्वालिटी दिखा देता हूँ। तो अब मैं आपको एक बार इस टेलीविज़न पे वीडियो दिखाने से पहले एक बार इसके रिमोट की फंक्शनैलिटी बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई सारे प्रकार के आपको बटन मिल जाएंगे। ये तो वॉल्यूम का बटन है, साथ साथ यहाँ पर इस बटन को दबाएंगे तो आप इस रिमोट को माउस के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पे हालांकि ब्लर दिखाई दे रहा होगा, लेकिन देख सकते हैं कि आप इसे माउस के तौर पर भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। और आपको इसके अलावा बता दूं कि इसके साथ साथ आपको इसमें ये मीडिया का बटन मिल जाएगा, जिसकी हेल्प से आप अपनी पेन ड्राइव या फिर दूसरे जो अपने मीडिया कनेक्टर्स अपने टेलीविज़न में लगा रखे हैं उसे ओपन कर सकते हैं। साथ साथ आपको इसमें यूट्यूब का बटन, नेटफ्लिक्स का बटन और एम कास्ट का सपोर्ट का बटन भी मिल जाता है। और इसमें आई सेफ का ऑप्शन भी दिया ताकि आप इसको दबाएंगे तो अपने आप ही जो आपके स्क्रीन की ब्राइटनेस है वो थोड़ी एडजस्ट हो जाएगी। और पीछे आपको मैं ऑलरेडी ये रिमोट का फीचर दिखा ही चुका हूँ कि आपको इसमें कोटी कीपैड मिल जाता है। अब मैं आपको एक बार इसमें मूवी या फिर एक सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ। तो मैंने इसमें ऑलरेडी पेन ड्राइव कनेक्ट करके रखी है। तो यहाँ से अब मैंने इसमें कुछ फोर के वीडियोस भी डाल रखे हैं और कुछ फुल एच डी वीडियोस भी हैं। तो मैं आपको पहले फोर के वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। ये फोर के वीडियो और मैं एक बार इसकी आवाज़ तेज़ करके दिखाता हूँ।
Just me, I'm a bad girl, I like risky. Love it, just me, I'm a bad girl, I like risky.
अब मुझको चढ़ जाती तो नशे में हो जाती मैं रस्ती, ला दे दीवानी मैं चस्ती।
तो आपने आवाज़ का एक्सपीरियंस कर लिया, आप साथ साथ आप वीडियो भी देख सकते हैं कि फोर के रेजोल्यूशन में चल रहा है, H D R ten support करता है ये टेलीविज़न। तो आपको डेफिनेटली इस टेलीविज़न से बहुत ही अच्छा वीडियो एक्सपीरियंस होने वाला है। अगर आप मूवी बफ हैं तो मेरे ख्याल से आपको अपने हॉल या डाइनिंग रूम में इसको डेफिनेटली इंस्टॉल करवा लेना चाहिए। अब आपने देख लिया कि टेलीविज़न काफ़ी सारे फीचर से लोडेड है, लेकिन आपको एक और इंटरेस्टिंग फीचर बता दूं कि अगर आप अपने फ़ोन में इसकी सेंसी ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं तो अपने फ़ोन में कुछ भी जो बोलेंगे वो टेलीविज़न आपके उस कमांड को ज़रूर सुनेगा। तो यानी वॉइस रिकॉग्निशन फीचर भी आपको इसमें मिल जाता है। और एक बार फिर से कीमत बता दूं, इस टेलीविज़न की कीमत है छत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये और इसके दो छोटे वेरिएंट्स और भी आते हैं जिनको आप अमेजॉन से खरीद सकते हैं और उनकी प्राइसिंग मैंने यहाँ पर डिस्प्ले में लिख दी है, तो आप उसको देख के अपने हिसाब से जो भी आपको प्राइस रेंज वाला टेलीविजन पसंद आ रहा हो उसे कंसिडर कर सकते हैं। पर फिर भी अगर आपकी इस टेलीविजन को लेके कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में हमें लिख के बताएं, मैं उसे जल्द से रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और हमेशा की तरह अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Until then, this is Keshav Khera signing off.